देखिए टॉपिक है magnetic field due to a straight current carrying conductor of finite size. मतलब एक करंट कैरिंग Conductor है जो finite size का है, यानी लेंथ उसकी फाइनाइट है, और उसकी वजह से उसमें करंट फ्लो हो रही है, उसकी वजह से आपको Magnetic Field निकालना है। अब जरा जरा इस, ये थोड़ा लफड़े वाला प्रूफ है, ट्रिकी भी थोड़ा सा है। देखिए ये एक करंट कैरिंग Conductor है, है ना, एक्स वाई एक करंट कैरिंग Conductor है और इसमें करंट आई फ्लो हो रही है, ठीक है, और इससे आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है मान लिया। अब प्रॉब्लम यह है कि पॉइंट की लोकेशन कैसे फिक्स करें हम। भाई हम दीवार, ये दीवार है finite size की है, ठीक है, हम इस दीवार से पाँच मीटर दूर हैं, किस जगह पे हैं, क्योंकि हम दीवार के ग्राउंड से भी हो सकते हैं, दीवार के अपर लेवल से भी हो सकते हैं, कहीं बीच में लटके हो सकते हैं, ठीक है। तो हम अपनी लोकेशन कैसे बताएँ, तो पहले तो हमको वो पॉइंट लेना पड़ेगा, उसकी लोकेशन बतानी पड़ेगी, जिससे सबको मालूम हो जाए कि हम एक्चुअली में कहाँ पर हैं, ठीक है। तो हमने कहा देखिए एक पॉइंट है यहाँ पर P, और जो इस दीवार से कितने डिस्टेंस पर है, आर डिस्टेंस पर है, ठीक है। क्या आप पहुंच जाएंगे इस पॉइंट पे? अगर मैं आपसे कहूं कि इस दीवार से आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है, तो क्या इस पॉइंट तक आप पहुंच जाएंगे? नहीं पहुंच जाएंगे, क्योंकि पॉइंट कहीं भी हो सकता है ना, आर डिस्टेंस पे पॉइंट कहीं भी हो सकता है। तो हमने माना कि ये पॉइंट जो है ना वो लोअर लेवल से फाइव वन फाइव वन एंगल बना रहा है और अपर लेवल से ये फाइव टू एंगल बना रहा है। ये बाहर लिखे दे रहे हैं हम, फाइव टू एंगल बना रहा है। अब तो आप पहुंच जाएंगे इस पॉइंट पे, नहीं पहुंच जाएंगे। अगर मैं कहूं कि दीवार से मैं पाँच मीटर दूर हूं और दीवार के अपर पोर्शन से थर्टी डिग्री और लोअर पोर्शन से फोर्टी फाइव डिग्री एंगल हम बना रहे हैं, पहुंच जाएंगे आप, ठीक है। आप हर एक पॉइंट पे जाएंगे पाँच मीटर दूर और देखते जाएंगे, और जैसे आप थर्टी और फोर्टी फाइव पहुंचेंगे आप वहीं पर रुक जाएंगे। अब तो पॉइंट क्लियर हो गया। अब इसकी वजह से पी पॉइंट पे आपको Magnetic Field निकालना है। अब क्या करना पड़ेगा, जैसे कि बायो सेवर्ट्स लॉ बताते हैं कि इसका एक छोटा सा हम एक करंट एलिमेंट लेते हैं आईडीएल, इसकी लेंथ हमने क्या माना, डीएल। ये जो पॉइंट है it is very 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 near to each other, मतलब वेरी स्मॉल, ये बहुत स्मॉल है, ठीक है। और हमने कहा ये जो पॉइंट है ना वो यहाँ से कितने डिस्टेंस पर है, एक्स डिस्टेंस पर है। अच्छा ये पॉइंट कितने डिस्टेंस पर होगा, ये भी एक्स डिस्टेंस पर होगा, ये भी एक्स होगा, क्योंकि डिस्टेंस बहुत स्मॉल है ना ये। और ये जो लाइन है ये करंट से कितना एंगल बना रही है, थीटा। ये कितना बनाएगी, ये भी थीटा बनाएगी, क्योंकि वेरी स्मॉल है, इसमें एंगल चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। हमने बताया था ना कि ये लेंथ इतनी छोटी है कि जीरो मान लीजिए, जिसको लिमिट कहते हैं ना, limit D L is equal tends to zero. तो अब इस छोटे से पोर्शन की वजह से इसका नाम कुछ दे दीजिए, जो बुक में लिखा वही दे दीजिएगा, ई एफ दिए दे रहे हैं, ठीक है। इस ई एफ की वजह से Magnetic field बी पॉइंट पे हम निकालते हैं। अब जरा इसकी लैंग्वेज क्या लिखेंगे भाई, X Y is a current carrying conductor, straight current carrying conductor of finite size, ठीक है। There is a point at distance R from this X Y at which the magnetic field is required, ठीक है। X Y makes angle phi one with, इसको नाम दे दो कुछ, इसका भी नाम दे दो कुछ, पी एल क्यू दे दो, ठीक है। फाइव वन एंगल, क्या, क्या लिखे, let angle Q P X is phi one and P Q sorry Q P Y is phi two, लिख लिया भाई, डायग्राम बारे में लिखना पड़ेगा ना। तो we take a very small length element E F, magnetic field at the point P due to E F निकाल लेते हैं। तो by Biot Savart's law, by Biot Savart's law magnetic field at P due to E F, इस Magnetic field का नाम लिया हमने डीबी, क्योंकि आपने पूरे वायर की वजह से आप Magnetic field थोड़े निकाल रहे हैं, अभी तो आप स्मॉल एलिमेंट लिया आपने, तो डीबी क्या होगा, mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square, sorry X square, ये लिख दिया आपने, ठीक है। लेकिन मजबूरी है ना कि जो थीटा आपने लिखा है ना, ये तो चेंज होता रहेगा ना, थीटा आपका चेंज होता रहेगा। तो अब यहाँ जाओगे थीटा कुछ और होगा, यहाँ कुछ और होगा, यहाँ कुछ और होगा, यहाँ कुछ और होगा। तो हमको सब कुछ जो लाना है वो इस वाले एंगल के टर्म में लाना है, सब कुछ फाई के टर्म में लाना है, क्योंकि यही जो फाई वन फाई टू है यही आपका क्लियर पोजीशन उस पॉइंट की बता रहा है। ये थीटा एक्स वैक्स सब चेंज होते रहेंगे। हम इतना बता दिए कि दीवार से पाँच मीटर दूर हम आप हैं और दीवार का अपर पोर्शन जो है हम, हम जो है एलिवेशन हमारा जो है वो फाइव, जो है थर्टी डिग्री है या फाइव वन फाइव टू है, और जो डिप्रेशन है लोअर पोर्शन का वो फाइव वन है, बस। तो आपको सब कुछ इसके टर्म में ला-, लाना है। तो हमने कहा सपोज जो ई एफ है ना वो यहाँ पर कितना एंगल बना रही है, ये हमने मान लिया डी फाई, सब कुछ फाई है तो फाई रिश्तेदार मानो ना, थीटा की बात ही ना करो। हमने मान लिया कि let E F subtends angle D phi, angle D phi at P, यानी मान लिया कि ई एफ जो है पी पर डी फाई एंगल बनाती है, ठीक है। तो यानी थीटा वीटा किसके टर्म में आने चाहिए, सब डी फाई के टर्म में आना चाहिए, क्योंकि फाई यहाँ पर नोन है और आर यहाँ पर नोन है, बस सब कुछ इसी के टर्म में आना चाहिए। तो हमने क्या किया, यहाँ से एक परपेंडिकुलर डाला ई जी, कोई दिक्कत, अब जरा ट्रायंगल ई एफ जी दिख रहा है, मतलब पूरा लब्बो लबाब ये है कि सब कुछ किसके टर्म में आना चाहिए, फाइव वन फाइव टू और आर के टर्म में, बस। ठीक है, आपको ट्रायंगल ई एफ जी दिख रहा है, ये 90 डिग्री है। इन ट्रायंगल ई एफ जी, इसको इक्वेशन 1 डाल दीजिएगा। इन ट्रायंगल ई एफ जी अगर हम साइन थीटा निकालें यहाँ पर, साइन थीटा, तो sine theta is equal to क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, लंब बटे कर्ण होता है। तो परपेंडिकुलर थीटा के हिसाब से क्या हो जाएगा, हैं, इजी, हाँ बहुत इजी है। और हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगा, ई एफ। अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो ई जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, डी एल साइन थीटा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 नहीं हो जाएगा। अच्छा जरा यहाँ पे आओ, triangle P E G, step by step पकड़िएगा इसको, ठीक है भाई, पौड़ी पौड़ी चलता क्या चढ़ता जा, जय माता दी कहता जा, तो पहुँच जाओगे। एकदम छलांग लगाए त्रिकूट पर्वत पे पहुँच जाएँगे तो खड़ा नीचे आ जाओगे। ट्रायंगल पी ई जी ले लो, in triangle P E G sine D phi ले लो, क्या होगा, परपेंडिकुलर ई जी अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या है, ई पी। देखो हाइपोटेन्यूज चाहे आप पी ई लिखो चाहे पी जी लिखो बाद में, मतलब सॉरी हाँ ठीक है, चाहे का लिखो, गलत बता रहे हैं, मतलब ये डिस्टेंस एक्स होगी, यहाँ से लेकर के यहाँ की डिस्टेंस कितनी है एक्स, यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस कितनी है एक्स, तो बहुत स्मॉल डिस्टेंस है इसलिए एक्स ही मानी गई है। तो ये होगा पीई, यहाँ पीई की वैल्यू क्या होगी, नहीं ईजी की वैल्यू क्या होगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करो ईजी क्या आएगा, पीई क्या है x, x sine D phi. चूंकि ये एंगल बहुत स्मॉल है बाद में बात करेंगे। जरा इन दोनों इक्वेशंस को देखो, इन दोनों इक्वेशंस को हम, हम करना क्या चाहते हैं, हम सब कुछ फाई के टर्म लाना चाहते हैं बस, और कुछ नहीं करना चाहते। By equation 2 and 3, by equation 2 and 3 दोनों से इजी इजी इक्वेट कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा, DL sine theta is equal to x sine D phi. चूंकि ये एंगल बहुत स्मॉल है और मैथमेटिक्स की लिमिट कहती है अगर बहुत स्मॉल होता है एंगल तो साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं, थीटा। तो आप लिखेंगे as d phi is very small, very small, ये बहुत स्मॉल है, सो इसको क्या लिख सकते हैं आप, D L sine theta, D L sine theta is equal to x d phi. इसको क्वेश्चन नंबर कुछ मत डालो, यहां तक पहुंचिए पहले आप।
जो काम करना है वो सब ये डीएल और थीटा सब गायब करना है, कुल मिलाकर फाई के टर्म में आपको लेना है। सु-, सुनिए ध्यान से, इस रिजल्ट का इस्तेमाल आप कहाँ कर दीजिए, क्वेश्चन नंबर 1 में। तो आप लिखेंगे यूजिंग दिस रिजल्ट, यूजिंग, ये यूसिंग नहीं है या फोर्सिंग नहीं है, यू को फोर है, फोर्सिंग का है लिखा है, असिंग है, मतलब अंग्रेजी वाले ना, आपको ऐसा बहुत दिन पढ़ा नहीं, और जब पढ़े तो फोर्सिंग लिखा है, ये फोर्सिंग इसमें कहाँ से यूज हो गया, अस इंग लिखा है। अंग्रेजी मीडियम वाले बहुत अच्छी अंग्रेजी होती है, हमने देखा है। Using this result, this result in equation 1, इस रिजल्ट का इक्वेशन 1 में हम इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर, तो क्या होगा, dB is equal to, तो जो डीएल साइन थीटा है ये क्या बन जाएगा, ये आप ना रब कर दीजिएगा, आप आगे लिखोगे एक्स डी फाई लिख देंगे, हम्म, और ये सब नीचे वाला कार्यक्रम तो आप कर ही चुके होंगे। कल इनडेफिनेट इंटीग्रल का पूरा एनसीईआरटी बन गया है वीडियो, अपलोड कर दिया। अब एक्चुअली एनसीईआरटी में ज़्यादा है नहीं, लेकिन फिर भी बहुत टाइम लगा उसमें। अब सुनिए ध्यान से, ये एक्स एक्स कैंसिल हो गया, तो आ गया dB is equal to mu naught upon four pi I upon x d phi. Equation number कौन सा बनेगा, ये 4 इक्वेशन नंबर बना। अब जरा अभी के लफड़ा एक्स का लफड़ा भी फंसा हुआ है, क्योंकि जो एक्स डिस्टेंस आपने यहाँ से ली है ना, ये हर जगह चेंज होती रहेगी, और क्या होगी ये मालूम नहीं भाई, अलग-अलग जगह अलग-अलग डिस्टेंस होगी ना ये, तो क्या होगी हमको मालूम नहीं। तो आप क्या करें, फिर वहीं पर फाई के पास पहुंचेंगे हम। हमने कहा कि जो एक्स डिस्टेंस पी है ना, वो पी क्यू से मान लेते हैं कितना एंगल बना रही है वो फाई। ये डी फाई अलग है, ये इसमें ना मिला देना, ये फाई यहाँ से यहाँ तक है। हमने माना कि let PE makes angle phi किससे, विद पी क्यू। तो अगर इस ट्रायंगल में पी क्यू ई में, in triangle P Q E, in triangle P Q E अगर हम क्या करें, ये फाई है, है ना, और ये, ये डिस्टेंस दी हुई है, तो इसके हिसाब से क्या लगाएँ, साइन कॉस टेन क्या लगा दिया जाए, कॉस लगाना पड़ेगा, बेस है ना वो, तो cos phi is equal to क्या हो जाएगा, base P Q upon hypotenuse P E. तो cos phi is equal to P Q बोले तो आर, पी बोले तो एक्स, तो एक्स का मान क्या होगा, आर अपान कॉस फाई। और इसको उठा के क्वेश्चन नंबर 4 में रख दे, putting this value in equation 4, putting this value in equation 4। तो यहाँ से क्या आएगा, dB is equal to mu naught upon 4 pi I upon, ये क्या आएगा, आर अपान कॉस फाई कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, इंटू डी फाई। अब बताओ सब कुछ फाई के टर्म में आ गया, आर फिक्स है, केवल फाई तो चेंज हो रहा है। तो यहाँ तक पहुंचिए आप। अब देखिए अगर आपको ये आपने एक छोटे से लाइन, ए, ए, करंट एलिमेंट की वजह से निकाला है ना Magnetic field, इसी प्रकार से छोटे-छोटे एलिमेंट की वजह से निकाल के सबको उठा के ऐड कर दें, इसी मेथड को क्या कहते हैं, इंटीग्रेशन। तो अगर हम निकालें magnetic field due to entire क्या, क्या current carrying conductor that is X Y, B निकालें तो इसी को हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे, किसको, डीबी को। चूंकि ये इंटीग्रल फाई के टर्म में हो रहा है, जरा समझिएगा, सावधान। ये जो आपने डीएल लिया है ना, वो इस इलाके में लिया है ना, तो इधर ही आपको जाना पड़ेगा ऊपर, अगर नीचे उल्टा जाते हो तो आपको नेगेटिव जाना पड़ेगा। तो आपकी लिमिट फाई की कहां से कहां तक जाएगी, माइनस फाइव वन से लेकर के फाइव टू तक, प्लस फाइव टू तक। अगर देखो तो ये five one plus five two लिखा हुआ है। अगर आप यहां से लेकर के माइनस फाइव वन से लेकर के प्लस फाइव टू तक जा रहे हो तो टोटल कितना एंगल कवर कर रहे हो, five one plus five two कर रहे हो नहीं कर रहे हो, टोटल ऐड हो जाएगा ना। बस अब इंटीग्रल का काम शुरू हो गया। तो जब यहाँ डीबी की वैल्यू रखोगे तो क्या आएगा, माइनस फाइव वन से five two mu naught upon four pi I upon R cos phi d phi, यानी आप फाई के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हो तो किसका इंटीग्रल होगा, केवल कॉस फाई का। कॉस फाई का इंटीग्रल क्या होता है, माइनस साइन फाई होता है। मालूम है कैसे बोल रहे हो वो। कॉस फाई का इंटीग्रल क्या होता है, अभी सुन रहे इंटीग्रल, अच्छा इंटीग्रल पूछ रहे थे, माइनस या प्लस। कॉस किसका डिफरेंशिएशन होता है, साइन का। तो कॉस, जब साइन का डिफरेंशिएशन प्लस कॉस होता है तो कॉस का इंटीग्रल क्या होगा, मतलब बोल दीजिए केवल, प्लस साइन माइनस साइन नहीं, टेन नहीं, sec one upon x square नहीं मालूम, सब बता जाओ, कहीं ना कहीं अकड़ वकड़ वाला कहीं ना कहीं फंसी जाएगा भाई साहब। साइन फाई होगा, हैं हम जिसका पूछे उसकी बात करो ना, हैं। कहन ताजमहल किसने बनवाया? कहन अकबर ने नहीं बनवाया, हुमायूं ने नहीं बनवाया। बोले किसने बनवाया? बोले नहीं बनवाया, बताए दे रहे हैं, जो बचेगा साला उसने बनवाया। वही है, वही कर रहे हैं। कहन हम टेन का बता रहे थे यार, कॉस की बात करो ना। तो कॉस का इंटीग्रल क्या होगा? Sine phi. लिमिट रखने का तरीका क्या होता है? इसको ब्रैकेट बंद करो और यहाँ बाहर लिमिट रख देते हैं, यही तरीका होता है ना। तो mu naught upon four pi I upon R. Limit कैसे ऑपरेट करते हैं? फाई की जगह पहले अपर लिमिट, फिर माइनस लगा के लोअर लिमिट। बहुत जमाई आ रही का, नींद आ रही का? इसमें आती है नींद, इसमें नींद आती है, बहुत नींद आती है। फिजिक्स <laughs> ऐसा सब्जेक्ट है तो को हमको इसलिए नहीं आती कि हम खड़े खड़े अगर सोएंगे गिर जाएंगे, तो हमको तो जगना पड़ता है, ठीक है। आ, क्या किया जाए। नहीं, कुछ लोग जगते जगते सोते रहते हैं। Sine minus theta minus sine theta, तो ये प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा mu naught upon four pi I upon R sine phi two plus sine phi one. तो ये आपका Magnetic field का फार्मूला हो गया। समझ में आई बात? छोटा प्रूफ है, टफ है, लेंदी है थोड़ा सा, करिए इसको। तो देखिए, <clears throat> तो ये तो हो गया आपका Magnetic field इसकी वजह से। अब पहला एक केस ये है कि अगर ये जो स्ट्रेट वायर, स्ट्रेट वायर है, ध्यान रखिए टेढ़ा मेढ़ा वायर नहीं है, ये स्ट्रेट वायर है, ये इनफाइनाइट लेंथ का हो। If current carrying conductor is of infinite length, infinite length, जरा समझने की कोशिश करिए। ये दीवार है, दीवार से थोड़ी दूरी पर आप खड़े हैं और दीवार को ऐसे आप देख रहे हैं, ठीक, कुछ एंगल पे है। अगर ये इनफाइनाइट लेंथ पे हो जाएगी और आप देखना शुरू करो दीवार को, तो बिल्कुल आपको ऐसे देखना पड़ेगा 90 डिग्री पे, बिल्कुल, ठीक है। और दो तरीके, या, या तो इनफाइनाइट लेंथ का, और अगर आप बहुत पॉइंट को क्लोज ले आओ इसके, तभी 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यानी इनफाइनाइट लेंथ में फाइव वन और फाइव टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी? ये 90 डिग्री हो जाएगी, नहीं हो जाएगी? प्रैक्टिकली आप समझिएगा ना, कोई वायर आपके सामने और आपको इसको देखना तो ऐसे देखोगे ना, ऐसे बिल्कुल। बोले हम ऐसे भी देखेंगे, तो ऐसे कहा वहाँ वो तो पीछे, पीछे वाली दीवार देखोगे, आपको देखना तो उसी वायर को है ना। <laughs> बोले नहीं 90 से इसे भी हम गर्दन कर सकते, तुम गर्दन कर सकते हो, हमें गर्दन थोड़ी थोड़ी टेढ़ी करनी है, मेन तो आपको उस वायर को देखना है ना। So B is equal to क्या हो जाएगा, इसको एक क्वेश्चन नंबर डाल दो, कोई स्टार डाल दो। सो बाई क्वेश्चन स्टार्ट, B is equal to क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi I upon R sine ninety plus sine ninety, sine ninety plus sine ninety की वैल्यू टू। हमने क्वेश्चन क्या आपसे पूछा, हमने कहा आपका नाम, तो पता चला पड़ोसी का नाम बताएं, बोले नहीं हाँ उनका ये नाम है, मेरा तो नाम ये है। अरे आपसे पूछा जाए उसकी बात करो ना, साइन नाइन्टी को वन होती है, वन प्लस वन टू। भाई आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया, आई अपान आर, ये टू आई हो जाएगा। देखो एक तो ये रिजल्ट आप याद कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि mu naught upon four pi की एक फिक्स वैल्यू होती है और आप टू को कैंसिल भी कर सकते हैं, तो बी इज इक्वल टू क्या आएगा, mu naught upon two pi I upon R. इस रिजल्ट को बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट तरीके से यूज़ किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी इनफाइनाइट वायर से आर डिस्टेंस पर Magnetic field की value mu naught upon four pi I upon R, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ध्यान रखिएगा। एम्पियर्स लॉ में इसको फिर डिराइव किया गया है, ठीक है, नोट करिए इसको। दूसरा केस है कि अगर ये जो पॉइंट है ना वो इस वायर के बिल्कुल मिड, मिड पे हो, यानी P is at mid point या at perpendicular bisector, perpendicular bisector of X Y. अगर ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो और हम मान लें कि लेट एक्स वाई की लेंथ कितनी है एल, जब आप फाइनाइट लेंथ ले रहे हो तो उसकी कुछ लेंथ तो होगी होगी, तो उस केस में जरा देखो क्या लफड़ा होगा। इस डायग्राम को थोड़ा सा एडिट करना पड़ेगा, अमेंडमेंट इसमें एडिट नहीं करना पड़ेगा, अमेंडमेंट करना पड़ेगा इसमें। ये आपका Conductor था एक्स वाई, इसकी लेंथ एल थी और ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, आर डिस्टेंस पर आप हैं और अभी भी हैं। तो पहली बात तो ये दोनों एंगल कैसे होंगे, इक्वल होंगे, यानी ये फाई और फाई दोनों सेम होंगे, पहली बात। तो यानी कि phi one is equal to क्या हो जाएगा, phi two is equal to हमने मान लिया फाई से, ठीक है, फाई हो जाएगा। ये एल लेंथ का है, अच्छा आर गिवन है आपको, आर गिवन है ना, एल लेंथ का है तो ये डिस्टेंस एल बाई टू हो जाएगी, ये डिस्टेंस भी एल बाई टू हो जाएगी, ये क्यू पॉइंट था। तो आपको साइन फाई चाहिए ना, तो साइन फाई निकालने के लिए आपको हाइपोटेन्यूज चाहिए, तो हाइपोटेन्यूज कैसे निकलेगा, under root R square plus L by two का होल स्क्वायर। तो अगर, अगर हम साइन फाई निकालें तो क्या होगा, परपेंडिकुलर बोले तो एल बाई टू और हाइपोटेन्यूज बोले तो under root R square plus L square by four. थोड़ी सी मैथमेटिक्स, फोर एलसीएम लेंगे, ये फोर आर स्क्वायर आएगा, फोर का रूट टू बाहर आएगा और ये टू इस टू को कैंसिल कर देगा। जमाई आएगा तो पूरी खुल के लिया करो, ऐसे अंदर अंदर का मतलब है, अब बेचारे करे क्या है? तो ये बड़ी मुश्किल है, मतलब वो, वो का गाना है, बड़ी मुश्किल बाबा बड़ी मुश्किल है, <laughs> ये बड़ी मुश्किल है, ये साला पढ़ाई करो हैं, और कितने साल, बहुत साल पढ़ाई करो, और करना क्या है, नौकरी के बाद सब्जी लानी है, दस रुपया की पंद्रह रुपए की, मालूम है हम ऐसे रुपया ऐसे हम जानते हैं, क्या बताएं। एजुकेशन ठीक है, पहले बढ़िया था अपना पेड़, इस समय अगर हम लोग पिछले ज़माने में होते, इसमें पेड़ पे हम बैठे होते हैं, पापा वो लेकर के पत्थर गए होते भैंसा मारने, बड़े बड़ा पत्थर नहीं है सर, मम्मी भी कहीं चूहा हुआ मार रही होती, बहन जी खाना वाना बना उसमें लटकाए होते, एक सुअर टाइप का पक रहा होता है, और हम उतरते, हम्म, हाँ हम ऊपर उतरते और जो भी उसमें लैंग्वेज होती आजी पाजी जो भी कहा जाता होगा, और बस खाते और बस हाँ, फिर चढ़ जाते <laughs> पत्ते वत्ते लगा करके जिंदगी। अच्छा टेम्परेचर भी बढ़िया होता, यहाँ साला टेम्परेचर हो गड़बड़ है। अच्छा एक क्वेश्चन स्टार में लिखो, बाई क्वेश्चन स्टार। अच्छा सुविधाएं सबको चाहिए कि हम जब बड़े हों ना तो हमें, अ, जैसे हम जब नौकरी करें और जैसे नींद खुले ब्रश लिए नौकर खड़ा है, मुंह मुंह ऐसे एक, एक मुंह खोले और एक ब्रश ऐसे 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 करे हैं, कुल्ला, कुल्ला का मुंह कुन्नू खोला ना पड़े, कुल्ला कराने के लिए पाइप से मुंह में ऐसे पानी डाले जैसे गाड़ी धोई जाती है, और धो के नहा धो करके और ऐसे जो है आ हा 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 जैसे न-, नौकर हो फौरन साहब खाना बनाए, गाड़ी आ जाए और गाड़ी कमरे के अंदर से उठा के बैठा ले। सुविधाएं सबको चाहिए, पढ़ना ना पड़े किसी को, काम ना करना पड़े। Mu naught upon four pi I upon R, sine phi की वैल्यू टू टाइम्स हो जाएगा ना ये, तो क्या हो जाएगा two L upon under root four R square plus L square. यही रिजल्ट है और कोई इसमें है? अरे हम फोर पाई लिख रहे हैं भाई साहब, हम इसमें रख रहे हैं ना वैल्यू, आपको काटना है तो काट दो, काटना हो तो काट दो। तो ये mu naught upon two pi लिख दो, आई अपान आर लिख दो और L upon under root four R square plus L square. ठीक है, एक ये स्पेशल केस आपका हो गया। ये रिजल्ट्स याद रखने पड़ेंगे क्योंकि न्यूमेरिकल में यूज होगा। अगर ये जो पॉइंट है ना वो एक एंड पे होता है इसके, यहां कहीं होता P point, hmm, if point is, if P is at one end of conductor, of conductor, तो फाई वन एक एंगल कितना हो जाएगा जीरो डिग्री, और एक एंगल चूंकि ये बहुत ऊपर चला जाएगा तो फाई टू जो होता है वो कितना लिया जाता है नाइन्टी डिग्री, क्योंकि ये पॉइंट बहुत दूर नहीं है। ठीक है, तो यानी कि यहां पर रखेंगे by equation star, तो ये तो 90 एक वन हो जाएगा और एक जीरो जीरो हो जाएगा, तो बी बराबर क्या आएगा, mu naught upon four pi I upon R. ये फोर पाई हो जाता है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, एक इन जितने प्रूफ किया इसमें एक खास बात, इसमें जो बी है ना वो प्रोपोर्शनेट है वन अपान आर के, यानी कि ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो नहीं कर रहा है।
पाई वन ज़ीरो होगा, पाई टू नाइन्टी होगा।
स्ट्रेट एक जीरो हो जाएगा, हम जानबूझ गलत लिख रहे थे, जिससे आप ध्यान से देखो, इसलिए हम लिख रहे थे। तो ये आपका बायो सेवर्ट लॉ का एक एप्लीकेशन है to find the magnetic field due to straight current carrying conductor. कहीं पर एक करंट कैरिंग Conductor को सी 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 लिख देते हैं, लेकिन वो करंट कैरिंग कॉइल भी होता है, ठीक है, तो दोनों होते हैं, ठीक है, इसको कर लीजिएगा। नेक्स्ट कल।